सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको भी chrome browser ओपन करते टाइम कुछ इस तरह से problem आ जाती है, cleaner update for Android is recommended, आप अपना chrome browser यूज़ नहीं कर पा रहे हैं तो इसको solve करने के लिए आपको क्या करना है इसके वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पर सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना है और आपकी जो problem होगी लाइफ टाइम के लिए solve हो जाएगी। अगर आपको फ्यूचर में भी ये problem आती है तो सिर्फ वही स्टेप आपको फॉलो करना और problem solve हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है इस problem को solve करने के लिए। सिंपल से स्टेप्स हैं, उनको फॉलो कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको आना होगा अपने सेटिंग्स के अंदर। किसी भी ब्रांड का मोबाइल हो कोई problem नहीं है, आपको एज it is same काम करना होगा। स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिलेगा। आपके मोबाइल के अंदर कुछ और सेटिंग्स देखने को मिल सकती है, बट यहाँ पर जो है आपको ऐप्स देखने को मिल रहा है तो ऐप्स पर क्लिक करिए, मैनेज ऐप्स पर क्लिक कर लीजिए। Then उसके बाद और यहाँ पर सर्च बार आपको देखने को मिल रहा है। सर्च बार में आपको सर्च करना होगा जो आपका chrome होगा। chrome को सर्च कर लेते हैं। अगर आप ऊपर सर्च बार नहीं सर्च करना चाहते तो आप मैनुअली स्क्रॉल करके भी सर्च कर सकते हैं। chrome को ओपन कर लीजिएगा। chrome को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे फोर्स स्टॉप दिखा रहा है। सबसे पहले तो इसको फोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप करिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर अनइंस्टॉल अपडेट दिखा रहा है, अनइंस्टॉल अपडेट कर लीजिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं अनइंस्टॉल सक्सेसफुली हो चुका है। Then उसके बाद ओपन करिएगा। अब यहाँ पर आपको स्टोरेज पर क्लिक कर लेना है। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद मैनेज स्पेस पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको दिखाएगा clear all data. Clear all data पर क्लिक करना है और इसका क्लियर ऑल डेटा कर लेना है। तो ये काम आपको करना है। Then उसके बाद आ जाना है बैक। अब डायरेक्टली आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली अपने chrome browser को ओपन करना। आप देखेंगे जो आपकी problem होगी वो solve हो जाएगी, किसी भी तरह से कोई problem नहीं होगी। तो बस यही कुछ काम करने होंगे आपको। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.